Oxygen OS 11.1.1.3 for the OnePlus Nord update, how to install beta and stable user. Hello दोस्तों नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? आज आप लोगों का मेरी एक और नई वीडियो में स्वागत है। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप अगर OnePlus Nord के यूजर्स हैं तो आप लोगों को oxygen OS 11 का नया स्टेबल अपडेट 11.1.1.3 के नाम से देखने को मिलने लगा होगा आपके डिवाइस के लिए। तो कैसे आप अपने डिवाइस को अपडेट करा सकते हैं अगर आप बीटा 5 यूजर्स हैं पहले से ही, तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ कि अपडेट करने के लिए आपको क्या कुछ बातों का ध्यान रखना होगा जिससे कि आपका बैकअप भी पूरी तरह से बना रहे। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं, आप अगर इस बीटा 5 से इस स्टेबल अपडेट पर आते हैं तो यहाँ पर आपका सारा डेटा इरेज होगा, तो इसलिए आप अपने डिवाइस का बैकअप लेना ना भूलें। बैकअप लेने के लिए आपको किसी और स्टोरेज डिवाइस में अपना सारा डेटा सेव करना होगा। इसके बारे में आप ऊपर आई बटन में वीडियो देख सकते हैं बैकअप कैसे बनाएं, उसमें मैंने काफ़ी कुछ मेथड बताए हुए हैं बैकअप बनाने के लिए। आप सिंपल तरीके से अपने डिवाइस का बैकअप बना सकते हैं जिसमें आपका सारा डेटा सेव हो सके, आपका कोई भी डेटा छूटे ना। उसके बाद आपको अपने डिवाइस पर ऑक्सीजन अपडेटर नामक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जिसकी आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगी, वहां से भी आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे तो उसे आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का आपको उसका इंटरफेस देखने को मिलेगा। इंटरफेस के साथ में आपको यहाँ पर अपना डिवाइस सेलेक्ट करना है जो कि ऑटो डिटेक्ट वहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद आप स्टेबल पर आना चाहते हैं तो इसके लिए आप फुल अपडेट को चूज कर लें, वहीं पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा तो फुल अपडेट पर आप टैप कर देंगे। उसके बाद आगे बढ़ सकते हैं कुछ इस तरीके से। जब आप आगे बढ़ जाएंगे तो आपको यहाँ पर जो अपडेट है वो बीटा 5 का ही शो कर रहा होगा आपके ऑक्सीजन अपडेटर पर। अब आपको सेटिंग्स के आइकन पर इसके टैप करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको एडवांस मोड को इनेबल कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली अपने वापस से अपडेटर ऑप्शन पर आना है। अब आप देखेंगे कि आपको अपडेट शो हो रहा है स्टेबल का 11.1.1.3 के नाम से। इसे आप कुछ इस तरीके से यहाँ पर डाउनलोड करना शुरू कर देंगे तो ये अपडेट यहाँ पर आपका डाउनलोड हो जाएगा कुछ इस तरीके से। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको जाना है अपने मोबाइल फ़ोन्स की सेटिंग्स पर टैप करते हुए System पर, System के बाद System अपडेट पर आप टैप करेंगे, लोकल अपग्रेड पर आप टैप करेंगे, वहाँ से आप इस फाइल को चूज करेंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है कि आपका सारा डेटा इरेज होगा, तो ये नोटिस जारी होता है, तो इसीलिए मैंने आपको पहले बताया कि आपको बैकअप लेना ज़रूरी है। अब आप ओके पर टैप कर देंगे और अपने डिवाइस का जो पासवर्ड है लॉक स्क्रीन का, वो आप इस पर पुट कर देंगे। उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पर इंस्टॉलेशन प्रोसेस होना शुरू हो जाता है। तो ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो होता है वो सर्वर के द्वारा फाइल को डिटेक्ट करता है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप कोई भी फाइल को ऐसे इंस्टॉल करा रहे होते हैं, वो अगर सर्वर के द्वारा कनेक्ट होने पर वेरीफाई नहीं होती है तो आप उसे अपडेट नहीं करा सकते हैं। जैसा कि कुछ लोग कहते हैं कि अगर वो स्टेबल टू स्टेबल अपडेट कर रहे होते हैं, ओटीए अपडेट नहीं आता है तो ऑक्सीजन अपडेटर के द्वारा अपडेट करते हैं, क्या कुछ जेन्युइन है? तो मैं आपको बता दूं वो बिल्कुल ही जेन्युइन है, क्योंकि अगर आपका डिवाइस अपडेट कर रहा है और वो सर्वर से कनेक्ट होने पर उसे पहले स्कैन करता है, उसी के बाद इंस्टॉलेशन प्रोसेस पर जाता है। अगर उसमें कोई भी वायरसेस है तो वो उसे अपडेट नहीं करेगा। अब आप देख सकते हैं इसकी जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो अब आपको रिबूट पर टैप कर देना है। रिबूट पर टैप कर देंगे, उसके बाद आपका डिवाइस स्विच ऑफ होगा और वाइपिंग प्रोसेस पर चला जाएगा। वाइपिंग प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको बूटिंग देखने को मिल जाएगी वन प्लस की। अब आपको कुछ समय के लिए इंतज़ार करना होगा। उसके बाद आप देखेंगे कि डिवाइस ऑन हो चुका है और उसका स्टार्टअप पेज आ चुका है। यहाँ पर मैं अपने डिवाइस का पूरा सेटअप कर लेता हूँ। सेटअप करने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ इसका होम स्क्रीन। तो मैंने यहाँ पर सेटअप जो है कंप्लीट कर लिया है। अब आप देख सकते हैं मैं इसकी सेटिंग्स पर जाकर के आपको अबाउट फ़ोन सेक्शन दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ऑक्सीजन ओ एस 11.1.1.3 के नाम से अपडेट देखने को मिल जाता है। साथ में सिक्योरिटी पैच लेवल आपको 1 मई का देखने को मिल जाता है। तो कुछ इस तरीके से आप अपने डिवाइस को बीटा 5 से इस अपडेट पर ला सकते हैं स्टेबल के। अगर आपका डिवाइस आने वाले समय में बीटा 6 पर आ जाता है तो यह मेथड काम नहीं करेगा आपको अपडेट करने के लिए। उसके लिए आपको डाउनग्रेड प्रोसेस करना होगा। डाउनग्रेड प्रोसेस के लिए मैं एक डिफरेंट वीडियो बना दूंगा, अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पर वो वीडियो मैं बनाऊंगा। फिलहाल में आप लोगों को कुछ इस तरीके से मैंने System को अपडेट करना बता दिया है, जिससे कि आप इस अपडेट पर आ सकते हैं। और मैं जल्द ही इसका जो रिव्यू है वो लाने वाला हूं, क्योंकि रिव्यू लाने से पहले मुझे टेस्टिंग के लिए कुछ समय चाहिए होता है। इस कारण से मैं लगभग 2 दिनों में आपको रिव्यू की वीडियो दे दूंगा। तब तक के लिए आप लोग बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो। और मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूं, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो पर लाइक और कमेंट करें। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।